नमस्कार, बोल के लब आजाद है तेरे, मैं Abhisar Sharma. अगर न्यूज लॉन्ड्री की इस रिपोर्ट पर विश्वास करें तो क्या प्रधानमंत्री Narendra Modi के परम मित्र Gautam Adani के न्यूज़ चैनल NDTV के संपादक ने अपने रिपोर्टर पर यह दबाव डाला था कि Rahul Gandhi के प्रेस कॉन्फ्रेंस में हंगामा मचाओ ताकि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस भटक जाए? दोस्तों, ये दावा न्यूज लॉन्ड्री की रिपोर्ट ही नहीं कर रही है, बल्कि Congress ने भी इस पर कठिन सवाल उठाए हैं। मैं आपको बतला दूं दोस्तों, मुद्दा क्या है जो न्यूज लॉन्ड्री की रिपोर्ट कह रही है। न्यूज लॉन्ड्री की रिपोर्ट का यह कहना है कि NDTV के जो मुंबई ब्यूरो प्रमुख हैं सोहित मिश्रा, उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। क्यों? क्योंकि Rahul Gandhi के प्रेस कॉन्फ्रेंस जो कि उन्होंने मुंबई से किया था, जिसमें उन्होंने Gautam Adani पे कुछ गंभीर सवाल उठाए थे, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस से ठीक पहले NDTV के संपादक संजय पुगालिया ने कथित तौर पर अपने रिपोर्टर को 16 सवाल भेजे और उनका ब्रीफ साफ था, जैसा कि न्यूज लॉन्ड्री की रिपोर्ट दावा कर रही है, क्रिएट अ रकस, Rahul Gandhi के प्रेस कॉन्फ्रेंस में हंगामा करो ताकि मुद्दा भटक जाए। और यह भी दावा किया जा रहा है इस रिपोर्ट के जरिए कथित तौर पर कि रिपोर्टर सोहित मिश्रा से उनके संपादक ने कहा था कि ये जो 16 सवाल मैं आपको भेज रहा हूं, ये आप तमाम रिपोर्टर्स में जो है इसको स्प्रेड कर दें और इसी तरह से सवाल पूछा जाए ताकि अडानी के मुद्दे पर जो Rahul Gandhi प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं वो भटक जाए। अब इस मुद्दे पर ना सोहित मिश्रा का पक्ष आया है और ना NDTV के संपादक का, मगर इस मुद्दे को सामने लेकर आया है न्यूज लॉन्ड्री और Congress इस पर कुछ गंभीर सवाल उठा रही है। वो तमाम मुद्दे आपके सामने होंगे दोस्तों।
ना कोई ताकत, ना कोई अदावत, और चाहे पूरा सिस्टम ही क्यों ना चाहे, तेरे बोल पर अंकुश नहीं डाल सकते। बोल कि लब आजाद हैं तेरे।
सबसे पहले मैं आपको बतला दूं, इस मुद्दे पर Congress प्रवक्ता Supriya Shrinate ने मुझसे बात की है और उनकी एक्सक्लूसिव बातचीत मैं आपको आगे जाकर जो है सुनाऊंगा और वो इस पूरे विवाद पर कुछ सवाल उठा रही हैं। मगर मैं आपका ध्यान खींचना चाहूंगा Yogendra Yadav, जो कि Congress पार्टी के समर्थक भी हैं, सेफोलॉजिस्ट भी रहे हैं, वो क्या कह रहे हैं आपके स्क्रीन पर। Shocking. This is serious and damning. I have known Sanjay Pugalia for over two decades and can't believe he can do this, waiting for a convincing reply. यहां Yogendra Yadav कह रहे हैं कि बहुत शॉकिंग है, मैं संजय पुगलिया को पिछले दो दशकों से जानता हूं, मैं ऐसा विश्वास नहीं कर सकता कि वो ऐसा कर सकते हैं, मैं उनके जवाब का इंतजार कर रहा हूं। जाहिर सी बात है दोस्तों, हम भी NDTV के संपादक के जवाब का इंतजार कर रहे हैं। मैंने सोहित मिश्रा से बात करने की कोशिश की, सोहित ने इस पर कोई भी टिप्पणी करने से मना कर दिया। उन्होंने मुझसे कहा कि अभिसार, मैं पत्रकारिता पर ध्यान देना चाहता हूं, मगर हां, मैंने NDTV से इस्तीफा दे दिया है। उन्होंने इस बात को स्वीकार किया कि उन्होंने इस्तीफा दे दिया है।
मगर जैसा कि आप जानते हैं कि न्यूज लॉन्ड्री की रिपोर्ट यह दावा कर रही है कि किस तरह से सोहित मिश्रा पर उनके संपादक ने दबाव बनाया था Rahul Gandhi के प्रेस कॉन्फ्रेंस पर हंगामा खड़ा करने को लेकर। आपको याद होगा दोस्तों कि Rahul Gandhi ने दरअसल किस मुद्दे पर प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था, याद है कि भूल गए आप? गार्डियन और रवि नायर और आनंद मंगनेले की रिपोर्ट सामने आई थी। इस रिपोर्ट में आसान शब्दों में कहा जाए तो यह कहा गया था कि अडानी समूह ने दो विदेशियों की मदद से, एक सऊदी अरब और दूसरा चीन का रहने वाला या शायद ताइवान का रहने वाला, इनकी मदद से उन्होंने भारत के अंदर जो उनके शेयर्स थे उनकी कमी की, जिससे उनके दाम बढ़े और 2013 से 2018 के बीच उनके जो दाम थे, शेयरों के दाम, वो नकली ढंग से बढ़ते गए और ये सेबी के दिशा निर्देशों के खिलाफ है। दिलचस्प बात यह है कि 2014 में मोदी सरकार के आने के बाद सेबी ने इसकी जांच की और सेबी ने अडानी समूह को क्लीन चिट दे दी। मगर उस वक्त जो सेबी के प्रमुख थे सिन्हा साहब, यूके सिन्हा, कुछ दिनों बाद जाकर NDTV के डायरेक्टर बन गए। अब आपको यह कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं दिखाई देता, यह बात अटपटी नहीं लगती कि जिस सेबी प्रमुख ने अडानी ग्रुप को क्लीन चिट दे दी, क्योंकि अगर इस मुद्दे पर अडानी ग्रुप गुनाहगार साबित हो जाता तो सेबी से उनका नाम साफ हो जाता और एक बहुत बड़ा झटका अडानी समूह को होता। मगर सेबी ने उन्हें क्लीन चिट दे दी और जिस डायरेक्टर ने उन्हें क्लीन चिट दी थी वो अब NDTV में है। ये तमाम मुद्दे Rahul Gandhi अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में उठा रहे थे। मैं चाहूंगा आप सुने Rahul Gandhi ने क्या मुद्दे उठाए थे और किस तरह से वो प्रधानमंत्री Narendra Modi की खामोशी पर सवाल कर रहे थे। सुनते हैं Rahul Gandhi क्या कह रहे हैं पूरे स्क्रीन पर।
हिंदुस्तान का रेप्यूटेशन लाइन पे है। जी ट्वेंटी हो रहा है, हम कहते हैं कि यहां पे लेवल प्लेइंग फील्ड है, हिंदुस्तान ट्रांसपेरेंट है, यहां पे भ्रष्टाचार नहीं है, और उन सबके सामने जब वो यहां आ रहे हैं उनके सामने ये उदाहरण है। वन बिलियन डॉलर्स यहां से जा रहा है, स्टॉक प्राइस इन्फ्लेट की जा रही है, इंफ्रास्ट्रक्चर और एसेट्स खरीदे जा रहे हैं। जिसने इन्वेस्टिगेशन किया उसको अदानी जी ने मतलब अपनी कंपनी में नौकरी दे दी। तो ये हिंदुस्तान की इमेज को डैमेज कर रहा है।
और इसीलिए प्रधानमंत्री को एकदम एक्शन लेना चाहिए और कहना चाहिए कि हाँ, हम जेपीसी लागू करेंगे, जेपीसी इसको इन्वेस्टिगेट करेगी और फुल स्केल इन्वेस्टिगेशन होगा अदानी जी। Thank you.
दोस्तों, कल जैसे ही वो रिपोर्ट आती है न्यूज लॉन्ड्री की, तब Congress की प्रवक्ता Supriya Shrinate ये ट्वीट करते हैं जो आपके स्क्रीन पे है। ये थी वो प्रेस कॉन्फ्रेंस। इसमें आप देख सकते हैं Rahul Gandhi बाकायदा गार्डियन के उस कटिंग का, उस खबर का हवाला दे रहे हैं जिस पर उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। मैंने Supriya Shrinate से बात की, उन्होंने कहा कि जो दावा न्यूज लॉन्ड्री में किया गया है मैं उसकी स्वतंत्र पुष्टि नहीं कर सकती, मगर यह सच है कि यह सरकार सवाल करने वालों को परेशान करती है अलग-अलग तरीकों से। क्या कह रही हैं Supriya Shrinate, आइए सुनते हैं।
मेरे पास ऐसी कोई जानकारी नहीं है जिससे कि मैं न्यूज लॉन्ड्री की कहानी का या तो पुष्टि कर सकूँ या उसको नकार सकूँ, लेकिन मैं एक सत्य जानती हूँ कि आज हिंदुस्तान में निष्पक्ष पत्रकारिता करना नामुमकिन के बराबर है। एक पत्रकार पर इतना प्रेशर रहता है विपक्ष के खिलाफ आग उगलने के लिए, विपक्ष के खिलाफ लिखने के लिए, कि बहुत मुश्किल हो गया है पत्रकारों के लिए निष्पक्ष पत्रकारिता करना, खासतौर से मेन स्ट्रीम चैनल पर। पत्रकारों को भेजा ही इसलिए जाता है कि वो ऐसे सवाल पूछें जिससे पूरी पत्र, प्रेस वार्ता का मुद्दा भटक जाए। टीवी पर आपको एंकर जो है वो भाजपा से ज्यादा बड़ी शिद्दत से भाजपा का झंडा संभाले नजर आते हैं। ये, ये मेन स्ट्रीम मीडिया की एक कहानी है। आज सोहित मिश्रा की बारी है, लेकिन NDTV से और भी दिग्गज पत्रकारों ने छोड़ा। मेरा अपना मानना यह है कि मीडिया को लोकतंत्र का चौथा स्तंभ कहा गया है और वो स्तंभ पूरी तरह से ध्वस्त हो चुका है, पूरी तरह से चरमरा चुका है, क्योंकि सरकार सवाल पूछने वालों से ज्यादा कुपित रहती है, ज्यादा परेशानी होती है।
Supriya Shrinate ने आगे मुझसे यह भी कहा कि Rahul Gandhi ने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में गार्डियन और रवि नायर की रिपोर्ट पर कुछ गंभीर सवाल उठाए थे और वो पूरी शिद्दत के साथ Gautam Adani समूह को जिस तरह से फायदा मिला है मोदी सरकार में उसे उठाते रहे हैं। उन्होंने कहा कि यह दुर्भाग्य है कि इस सरकार की कोशिश रहती है कि वो विपक्ष के प्रेस कॉन्फ्रेंस में जाकर हंगामा मचाए, उसे उसमें रकस क्रिएट करने की कोशिश करे, जो अपने आप में बहुत चिंतित करने वाली बात है। क्या कह रही हैं Supriya Shrinate, आइए सुनते हैं।
Rahul Gandhi जी ने मुंबई में की थी, उस प्रेस वार्ता का मुद्दा अडानी का महाघोटाला था और उन्होंने फाइनेंशियल टाइम्स का, बाकी ग्लोबल न्यूज़पेपर्स का हवाला देकर दिखाकर कहा था कि कैसे मोदी लिंक्ड फॉर्म में ये हो रहा है, ये भारत की छवि के लिए खराब है, खासतौर से तब जब बहुत सारे ग्लोबल मेहमान यहाँ पर आने वाले हैं।
पत्रकारों ने काफी सारे सवाल पूछे थे उस प्रेस वार्ता में, अडानी से संबंधित और चीजों से संबंधित। मेरा अपना मानना यह है कि जिस तरह से और जिस मुस्तैदी से खड़े होकर Rahul Gandhi सरकार से सवाल पूछते हैं और वो परवाह नहीं करते कि ये सरकार उनके साथ क्या करे, चाहे उनकी सदस्यता की बात हो या उनके घर की बात हो, ये अपने आप में तारीफ के काबिल है। और अगर कोई पत्रकार उनकी छवि नहीं धूमिल करेगा तो उसको अपनी नौकरी से हाथ धोना पड़ेगा।
सुप्रिया ने यह भी कहा कि आज मेन स्ट्रीम मीडिया मुद्दों की बात नहीं करता है, मेन स्ट्रीम मीडिया जो है सिर्फ सत्ता पक्ष की बात करता है और यह अपने आप में बहुत दुख की बात है। किस तरह से Supriya Shrinate इस मुद्दे पर अपनी बात रख रही हैं, खासकर इस बात की पृष्ठभूमि में कि सुप्रिया NDTV में काम कर चुकी हैं। सुनिए उनकी बात।
कि आज मेन स्ट्रीम मीडिया में सरकार को सवाल पूछने की इजाजत नहीं है। आज मेन स्ट्रीम मीडिया मुद्दों की बात नहीं करेगा। आज मेन स्ट्रीम मीडिया महँगाई पर, बेरोजगारी पर, अडानी के महाघोटाले पर, आर्थिक असमानता पर, जलते हुए मणिपुर पर एक शब्द नहीं बोलेगा। मेन स्ट्रीम मीडिया हर उस गुब्बारे, हर उस शगुफे पे चर्चा करेगा जो सरकार उलझाने के लिए, ध्यान भटकाने के लिए छोड़े रखती है। मुझे ऐसा लगता है निष्पक्ष पत्रकार फिर भी अपनी आवाज और अपने काबिलियत के तौर पर कहीं ना कहीं जगह ढूंढ ही लेते हैं। और आज यूट्यूब पर जो बहुत सारे मेन स्ट्रीम के पत्रकार पत्रकारिता कर रहे हैं, जिस तरह से मुद्दों को कवर कर रहे हैं, जो देश के मुद्दे हैं, जो लोगों के मुद्दे हैं, उसका, उसकी जो क्रेडिबिलिटी है, उसकी जो व्यूअरशिप है, वो लगातार इसलिए बढ़ रही है क्योंकि लोगों को समझ में आ गया है कि चरण चुंबक करता हुआ मीडिया आपको ना असलियत दिखाएगा, ना आपके मुद्दे पर बात करेगा। मुझे वो खबर पढ़कर बुरा लगा क्योंकि मैंने भी एक जमाने में NDTV के साथ काम किया है और बड़े इंस्टीट्यूशंस में से एक NDTV होता था, और आज अगर वहां पर किसी को इसलिए छोड़ना पड़ रहा है क्योंकि उससे Rahul Gandhi की प्रेस वार्ता में विघ्न डालने के लिए कहा गया, तो ये अपने आप में मुझे लगता है दुख की बात है।
दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि इस मुद्दे पर संजय पुगलिया अपना पक्ष रखेंगे, क्योंकि आज हमने आपके कार्यक्रमों में इस मुद्दे को लेकर जो इस वक्त तथ्य मौजूद हैं वो आपके सामने रखे। क्योंकि मैंने आपको बताया इस मुद्दे पर ना सोहित मिश्रा ने औपचारिक तौर पर कुछ कहा है और ना NDTV ने औपचारिक तौर पर अपनी बात रखी है। हालाँकि आप ये बखूबी जानते हैं कि जब से Gautam Adani का NDTV पर कब्जा हुआ है तब से लेकर अब तक NDTV के मायने बदल गए हैं। अब NDTV कहीं ना कहीं सत्ता पक्ष के प्रचार का जरिया बन गया है और उसके अलावा कुछ नहीं। ऐसी ढेरों खबरें आप उस चैनल पर देख सकते हैं, यानी कि डॉक्टर रॉय और रवीश के जाने के बाद NDTV का फर्क साफ तौर पर देखा जा सकता है, जो अपने आप में बहुत ही बड़े दुर्भाग्य की बात है, क्योंकि NDTV एकमात्र ऐसा चैनल था जो सत्ता पक्ष से सवाल किया करता था। दोस्तों, आज मैं आपके सामने गोदी मीडिया से जुड़े दो अन्य मुद्दे भी रखना चाहता हूं। कल aajtak में यह कार्यक्रम चला जिसमें इस एंकर ने, जो तिहाड़ जेल में पत्रकारिता का नाम रोशन कर चुका है, उसने एक झूठी जानकारी दी। उसने जानकारी क्या दी आपके स्क्रीन पर? कर्नाटक में अल्पसंख्यकों को सब्सिडी लेकिन हिंदुओं को नहीं। दरअसल यह पत्रकार जिक्र कर रहा था अपने प्राइम टाइम में Congress की कर्नाटक सरकार की एक योजना का कि किस तरह से कर्नाटक सरकार जो है वो अल्पसंख्यकों को तो सब्सिडी देती है मगर हिंदुओं को नहीं देती, जबकि सरासर गलत थी। इस योजना में सब्सिडी न सिर्फ अल्पसंख्यकों के लिए थी बल्कि एससी एसटी के लिए भी थी, अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए भी थी। फिर इस पत्रकार ने झूठ क्यों बोला? आखिर क्या मजबूरी है aajtak की कि वो इस तरह से झूठी खबरें जो हैं उसका प्रचार प्रसार करते हैं? जाहिर सी बात है, Congress के नेता और मंत्री Priyank Kharge, मल्लिकार्जुन खड़गे के बेटे हैं जो कि Congress के अध्यक्ष हैं, उन्होंने इस पर कड़ा तेवर अपनाया है। उन्होंने क्या कहा है आपके स्क्रीन पर? The anchor of aajtak is deliberately spreading misinformation on government schemes which was started by BJP MPs and is being amplified by sections of media. This is deliberate and malicious. Government will be taking necessary legal action. Priyank Kharge यहां पर कह रहे हैं कि aajtak एक झूठी खबर चला रही है और हम इस पर कार्रवाई करेंगे। मेरा सवाल है Congress के साथ, मुकेश अंबानी के न्यूज़ चैनल न्यूज़ 18 के एक पत्रकार ने एक झूठी खबर चलाई थी और वो झूठी खबर क्या थी कि अलवर में जो बुलडोजर चलाया गया था वो दरअसल बदला था जहांगीरपुरी में चले बुलडोजर का, और अलवर में चले बुलडोजर के जरिए हिंदुओं पर निशाना साधा गया था। यह झूठी खबर चलाई गई थी, जबकि आप जानते हैं अलवर जहांगीरपुरी से पहले हुआ था, उस पर पुलिस केस दर्ज हुआ था, मगर उस पत्रकार पर कभी कोई कार्रवाई नहीं हुई। मैं Priyank Kharge और कर्नाटक सरकार से पूछना चाहता हूं कि ये ऐसे पत्रकार हैं जो न सिर्फ झूठ बोलते हैं बल्कि समाज में दंगा भड़काने की कोशिश भी करते हैं। मैं आपसे समझना चाहता हूं कि आपकी ऐसी क्या मजबूरी है कि आप ऐसे पत्रकारों के खिलाफ कार्रवाई नहीं करते। क्या मजबूरी है? Twitter पर बोलने से, शेर बनने से कुछ नहीं होता है। ऐसे पत्रकारों पर कार्रवाई कीजिए।
क्योंकि हकीकत यह है कि आज की तारीख में जो BJP से सवाल करते हैं उन पर किस तरह के दबाव, किस तरह की दबिश डाली जाती है, सब जानते हैं। तो बहुत ही शॉकिंग है दोस्तों, बहुत ही शर्मनाक है जो aajtak के इस एंकर ने किया, मगर इसका एक इतिहास रहा है, कोई नई बात नहीं है। दोस्तों, तीसरा मुद्दा भी दरअसल इंडिया टुडे ग्रुप से ही जुड़ा हुआ है। मैं आपको बतलाना चाहूंगा कि इन्होंने दरअसल एक डिबेट कराई देवदत्त पटनायक और संजीव सान्याल। संजीव सान्याल जो मोदी सरकार के परम चाटुकार हैं, मगर इसमें एक बदमाशी की गई। देवदत्त पटनायक जो थे उनसे सवालों के जवाब मंगवा लिए गए और उसके बाद दर्शकों को यह बतलाया गया कि कार्यक्रम जो है वो लाइव हो रहा है, जबकि देवदत्त पटनायक के जो जवाब थे वो पहले से मंगवा लिए गए थे और संजीव सान्याल उसका जवाब दे रहे थे लाइव। कहने का अर्थ क्या हुआ? अपने दर्शकों को भ्रमित करना, झूठी जानकारी देना। और जाहिर सी बात है, जब एक व्यक्ति लाइव है और दूसरा नहीं, तो जो लाइव है वही भारी पड़ेगा। यानी कि सत्ता पक्ष के लिए कुछ चैनल्स जो हैं वो नौकरी करने से बाज नहीं आते हैं। आज मैंने आपके सामने तीन मिसाल पेश की। पहली मिसाल Gautam Adani के न्यूज चैनल अडानी को लेकर है और मैं चाहूंगा कि इस मुद्दे पर NDTV अपनी बात रखे, सोहित मिश्रा भी सार्वजनिक अपनी बात रखे। और दूसरी बात, एक ही चैनल से दो शर्मनाक मिसाल, एक तरफ सरासर झूठ बोला गया और दूसरी तरफ लाइव का ढोंग किया गया। ये तमाम चीजें हैं जो इस देश की मीडिया पर गंभीर सवाल खड़े कर रहे हैं, मगर ये लोग सुधरने नहीं वाले हैं, ये लोग नहीं सुधरने वाले हैं। दिक्कत आप लोगों की है जो ऐसे न्यूज चैनल्स को देखते हैं। मगर हां, इस मंच पर मैं सवाल उठाता रहूंगा, क्योंकि बोल के लब आजाद हैं तेरे। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।